हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Magik math में। मैं हूं नरेंद्र चंद्राकर और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लॉक या घड़ी से रिलेटेड दर्पण प्रतिबिंब या जल प्रतिबिंब। दोस्तों, कंपटीशन एग्जाम में इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोई समय जो घड़ी में दिखा रहा है वो जल में देखने से या दर्पण में देखने से उसका प्रतिबिंब कैसा दिखेगा, या जल में ये समय दिखा रहा है, दर्पण में ये समय दिखा रहा है तो उसका वास्तविक समय क्या होगा। तो इस तरीके से प्रॉब्लम को सिर्फ दो सेकंड में हम हल कर सकते हैं, ज्यादा इसमें दिक्कत नहीं है, सिर्फ दो ही सेकंड में। तो पहले तो बेसिक, क्योंकि जो ट्रिक निकलता है वो बेसिक से ही, ठीक है। तो बेसिक देखो, ये अपना घड़ी है, इसमें जो भी समय हो रहा होगा वो दर्पण में, और दर्पण देखो ये जो वर्टिकल मतलब ये जो ऊर्ध्वाधर दर्पण रखा है या लंबवत भी बोल सकते हैं, तो इसमें कैसे दिखेगा। और यदि दर्प, आपको ध्यान देना है क्वेश्चन में, यदि क्वेश्चन में आपको दर्पण के बारे में नहीं दिया है, मतलब दर्पण का पोजीशन ऐसी है, लेकिन आपको बोला है क्षैतिज, तो क्षैतिज मतलब दर्पण का पोजीशन ऐसा हो जाएगा, जो जल प्रतिबिंब है उस तरीके से का काम करेगा, ठीक है। तो ये वर्टिकल के लिए है, वर्टिकल के लिए है। तो देखते हैं इसमें कैसे होता है, क्या होता है इसमें। मान लीजिए दो बजकर बीस मिनट जो वास्तविक समय दिखा रहे हैं, दो बजकर बीस मिनट, तो ये घंटे वाली सुई यहाँ पे होगा और मिनट वाली सुई ये चार पे होगा, तो ये दो बीस जो वास्तविक समय दिखा रहा है। अब इसको इस दर्पण में जो कि ऊर्ध्वाधर रखा है या ऊर्ध्वाधर जो दर्पण है उसमें देखने से कैसा उसका प्रतिबिंब दिखेगा। तो क्या करेंगे, जो दर्पण है उसमें क्या होता है, लेफ्ट का राइट में और राइट का लेफ्ट में चेंज होता है, ठीक है, लेफ्ट राइट चेंज होता है, अब ऊपर नीचे कुछ नहीं रहता है, सेम रहता है। मतलब जो ट्वेल्व है और सिक्स है ये बेस है अपना, इसके राइट साइड में जो भी है वो आपस में चेंज हो जाता है। मतलब यदि कोई भी इमेज इधर दिख रहा है वो पास में है तो इधर वो इधर आ जाएगा, मतलब जो पास में वो पास में ही रहेगा, जो दूर है वो दूर ही रहेगा। तो इसका जब इमेज हम इसमें बनाएंगे तो देखते हैं हम मिनट वाली सुई क्या है, फोर, फोर पे है ना, फोर कॉलम पे है, मतलब फोर स्थान आगे है, तो इसको आप इधर ले आएंगे तो इधर से फोर, मतलब ये यहाँ आ जाएगा एट पे, मिनट वाली सुई का स्थिति अब यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, पास में ही रहेगा, ये पास में ही, दूर नहीं होगा ना। और घंटे वाली सुई जो दो से थोड़ा आगे है, दो से थोड़ा आगे है, तो इधर दो से थोड़ा पीछे, एक, ये एक दो, दो से थोड़ा पीछे हल्का से, तो यहाँ पे कहीं पे रहेगा ये घंटे वाली सुई का पोजीशन, ठीक है, ये घंटे वाली सुई, मिनट वाली सुई। अब देखते हैं इसमें टाइम क्या हो रहा है, ये नौ चालीस है ना, जो दो बीस था वो नौ चालीस दिखा रहे हैं, देख लीजिए नौ चालीस। तो इस तरीके से इसका प्रतिबिंब बनेगा। और यदि जल में देखेंगे तो जल का क्या बेसिक है, जल में जो है ऊपर और नीचे, मतलब इसके जस्ट ऑपोजिट, इसमें ऊपर और नीचे चेंज होता है।
साइड में कोई चेंजेस नहीं होता है, मतलब जो इधर राइट साइड में है वो राइट साइड में ही रहेगा। तो मतलब यदि जो ऊपर नीचे ही चेंज करना है अपने को, तो समझो इसका बेस ये है, बेस ये है, इसके बाद जो भी नीचे रहेगा वो ऊपर चला जाएगा। तो इसमें कैसे बनेगा देखते हैं, एक और दो, तो इसमें जो जल प्रतिबिंब बना रहे हैं तो उसमें हम एग्जैक्ट मान लेंगे कि घंटे वाली सुई दो पर ही है, दो पर है तो इधर ऊपर चले जाएगा। देखो यहाँ ऊपर था तो ये नीचे, और ये नीचे है तो ऊपर, तो घंटे वाली सुई जो दो पर दिखा रहा है वो नीचे आ जाएगा, मतलब घंटे वाली सुई अब यहाँ पे आ जाएगा। समझ में आया? क्योंकि ऊपर नीचे ही चेंज करना है ना। और मिनट वाली सुई जो फोर पर था वो कहाँ चला जाएगा, टू पे चला जाएगा। मिनट वाली सुई ये टू पे चला गया। इसमें क्या समय हुआ, जो दो बीस समय दिखा रहा था वो जल में देखने से क्या लग रहा है, चार दस, चार दस लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रतिबिंब बनता है। यदि आपको दर्पण को क्षैतिज रखने बोला है तो दर्पण क्षैतिज रहेगा तो जल की तरह ही काम करेगा। अब देखते हैं ट्रिक। जब एग्जाम में अपने को सॉल्व करना है या जल्दी में आंसर देना है तो इस, इस तरीके से हम घड़ी थोड़ी बनाते रहेंगे। क्या करेंगे, बस दो सेकंड में हम सॉल्व कर लेंगे। देखो दर्पण प्रतिबिंब क्या लग रहा है, दो बीस और नौ चालीस, दोनों को हम ऐड कर देंगे तो कितना हो रहा है, ट्वेल्व, ट्वेल्व हो रहा है। तो इसीलिए कोई भी समय दिया है आपको ट्वेल्व से माइनस कर देना है। अब देखो मैं इसको बता रहा हूं, वैसे आपको ट्वेल्व मान लीजिए ट्वेल्व से बड़ा है, जैसे बारह चालीस का समय दिया है तो ये इस इसमें से घटाने में दिक्कत होगा। तो आप एक काम करना, बारह और मतलब चौबीस, चौबीस घंटे से घटा देना है, बारह नया याद करके। अब मैं आपको बताऊंगा फाइनली आपको माइनस किससे करना है। ये सब एक दो तीन ठो नंबर याद रखने से अच्छा है कि एक ही नंबर से हम घटाएं। चौबीस, चौबीस को क्या लिख सकते हैं, तेईस घंटा साठ मिनट। ऐसा क्यों लिखे हैं, क्योंकि इधर तो मिनट है ना, तो मिनट को मिनट वाले के साथ ही घटाना है। तो इसलिए आप ये काम करना, ये दर्पण के लिए है, दर्पण के लिए आपको इसी नंबर से घटाना है और कुछ नहीं करना है। जो भी समय दिया रहेगा इससे आपको माइनस कर देना है, ठीक है। और यदि वो बारह से ज्यादा आ रहा है तो बारह हटा दो उसमें से। जल के लिए क्या करना है, जल में क्या हो रहा है, दो चार दो छह, साढ़े छह हो रहा है, साढ़े छह हो रहा है तो साढ़े छह से घटाना है। लेकिन यदि समय साढ़े छह से ज्यादा हो तब क्या करेंगे, तो इसमें भी बारह जोड़ देते हैं, मतलब अट्ठारह तीस, अट्ठारह तीस। अब इसमें भी एक दिक्कत ये आ रहा है, यदि ये जो मिनट है, मिनट है वो तीस से ज्यादा रहा तो इधर से उधार लेना पड़ेगा, है ना। तो चाहो तो आप इससे घटा सकते हो, या एकदम से ये याद रखना कि उधार लेंगे तो क्या हो जाएगा, एक घंटा इधर आ जाएगा तो मतलब साठ मिनट आ जाएगा। इसका मतलब सत्रह नब्बे से आपको माइनस करना है, किसके लिए, जल प्रतिबिंब के लिए। ये दो नंबर ही याद रखना है, दर्पण वाला दिया रहेगा तो आपको इससे माइनस करना है, और जल में प्रतिबिंब बताना है तो आपको इससे माइनस करना है, बस और कुछ नहीं करना है। दर्पण प्रतिबिंब और जल प्रतिबिंब खत्म, इतना ही है। ये इतना पहले जो किए थे वो सब बेसिक है। तो चलिए कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं।
एक घड़ी में तीन बजकर पैंतीस मिनट का समय दिखा रहा है, यदि इसे दर्पण में देखेंगे तो कितना समय प्रतीत होगा, मतलब दर्पण में उसका प्रतिबिंब क्या बनेगा। या इसी को दूसरे तरीके से भी दे सकता है, दर्पण प्रतिबिंब में इतना दिखा रहा है तीन बजकर पैंतीस मिनट, तो वास्तविक समय क्या होगा। दोनों में बस एक ही काम करना है, किससे माइनस करना है, दर्पण प्रतिबिंब है तो तेईस साठ या चौबीस घंटे से, ये तीन पैंतीस, अभी हम तेईस साठ क्यों किए हैं, आप चौबीस भी ले सकते हैं। चौबीस लेंगे तो मिनट तो उधारी लेना ही पड़ेगा ना, हम क्यों बार बार उधार लें। तो साठ में पैंतीस किया कितना, पच्चीस, और ये तेईस में तीस बीस, बीस पच्चीस। अब बीस पच्चीस क्या है, यदि चौबीस घंटे वाला फॉर्मेट है, जो चौबीस घंटे का फॉर्मेट रहता है ना घड़ी, यदि वैसा तो, तो ठीक है, लेकिन बारह घंटे को हटा दो, यदि बारह घंटे वाला है तो, तो बारह घंटे को हटा देंगे तो कितना बचेगा, इसमें से बीस में से बारह तो आठ पच्चीस, ये इसका सही समय होगा। ठीक है, ऐसे कम करना है। दूसरा, यदि एक घड़ी में अंकों के स्थान पर बिंदु के निशान मौजूद है, मतलब अंक नहीं दिया है, उसमें बिंदु दिया हुआ है, यदि इस घड़ी में वास्तव में चार बजकर चालीस मिनट हो रहा है तो क्षैतिज दर्पण, यहाँ पे नोटिस करेंगे ना, क्षैतिज दर्पण दिया है, तो इसलिए क्वेश्चन को एक बार देख लेना, दर्पण का पोजीशन तो नहीं दिया हुआ है, यदि नहीं दिया है तो दर्पण जो है वर्टिकल ही रखना है, ठीक है, लंबवत ही रखना है। लेकिन यहाँ बोला है क्षैतिज, मतलब क्षैतिज मतलब वो जल की तरह काम करेगा, जल की तरह काम करेगा तो क्या करना है, इसमें किससे माइनस करना है, सत्रह नब्बे, ठीक है, सत्रह नब्बे या अपनी सुविधा से आप अट्ठारह तीस से भी कर सकते हैं। चार चालीस का समय दिया है, चार चालीस, तो देखो जब अट्ठारह तीस से करेंगे तो उधार तो लेना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ मिनट ज्यादा है, मिनट ज्यादा है तो उधार लेना ही पड़ेगा, तो मिनट उधार लेंगे तो घंटे में बदल जाएगा, तो क्यों हम बार बार उधार लें, तो ऐसे करते हैं, सत्रह नब्बे ही याद रखना है, नब्बे में चालीस तो ये पचास, और ये सत्रह में चार तो तेरह, अब तेरह है तो फिर से बारह से ज्यादा हो रहा है तो बारह को हटा दो, एक पचास, एक पचास होगा इसका जो जल प्रतिबिंब दिखेगा एक पचास। अब जल प्रतिबिंब बोले या क्षैतिज दर्पण बोले, दोनों में आंसर वही आएगा। समझ में आया। तीसरा क्वेश्चन है, एक घड़ी में छह बजकर दस मिनट हो रहा है, जल प्रतिबिंब बताना है। जल प्रतिबिंब पूछा है इसमें, जल जल प्रतिबिंब पूछेगा तो एक ही तरीका है उसका, जो क्षैतिज जो रहता है, क्योंकि जल तो ऐसे ही रहेगा ना, ठीक है। तो छह बजकर दस, तो हम किससे घटाएंगे, सत्रह नब्बे किसको घटाना है, छह दस को, तो ये हो गया अस्सी, सत्रह में छह गया, सत्रह में छह गया ग्यारह, ग्यारह अस्सी। अब देखो ग्यारह अस्सी क्या होता है, अस्सी तो साठ मिनट से ज्यादा हो गया ना, तो साठ मिनट को इधर ले आओ, साठ मिनट को इधर ले आओ मतलब एक घंटा इधर आ गया, तो ग्यारह का बारह हो गया और इसमें से साठ मिनट हट गया तो बारह बीस, मतलब ये जो समय दिया है छह दस उसका बारह बीस होगा। ठीक है, तो इस तरीके से जितना भी क्वेश्चन है सब बन जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.